जीवन में एक बार ऐसा दौर आया जब मैं बैंकरप्ट हो गया, दिवालिया हो गया, मेरी बनाई हुई कंपनी घाटे में चली गई, करोनों का कर्जा चल गया, मेरा वेप्तिकत बैंक बालन जीरो यानि शूनियो, कमाई के सब जरिये बन थे और सरकार की तरफ से घर पर कु चली, बिना किसी से पूछे या जाने उन्होंने अपने छोटे बेटे और मेरे मित्र अनिल से कहा, इसका बुरा वक्त है, इसे कुछ पैसे दे दो, अनिल ने मुझे आकर ये बताया, दिवियों सजनों जितना वो देना चाह रहे थे, उससे मेरी सारी दुविधा और परिशानिया खत्म हो जाते हैं, उनकी उदारता पर मैं भावक हुआ, लेकर मुझे लगा कि मैं उनकी उदारता को स्विकार न कर पाऊंगा, इश्वर की किपा रही और कुछ संकट की दिनों के बाद, समा बदला, काम मिलना शुरू कुआ, और धीरे धीरे मैं अपने सारे कर्जे उतार पाऊंगा, एक शाम दिरुबाई के निवासतांसी इवेंट पर एक गावत के अफसर पर मुझे भी आमन्तिक किया गया, उपर लॉन में एक तरफ दिरुबाई बड़े से मेच पर अपने कुछ मित्रों बड़े फाइनशल और कॉपरेट वर्ल्ड के दुनिय और के दिग्जों के साथ बैठे में बाद कर रहे थी, मुझे पर नज़र पड़ी तो मुझे बुलाएं और कहां यहां मेरे साथ बैठे, मुझे बड़ा आजीब लगा, मैंने ख्शमा मांगी और कहां, मैं उधर अपने पित्रों के साथ बैठा हूँ नहीं ठीठी, उन्ह का गिर गया था, लेकिन अपने बल पर फिर खड़ा हो गया है, मैं इसकी इज़त करता हूँ, उनका ये व्यवहार और उनके वो शब्द मेरे लिए उस धनराशी से हजारों गुना ज्यादा मू लिबान थे, जितना कि वो मुझे मेरी संकट से बाहर आने के लिए देने के के वो मुझे मेरे खड़ता ये लिए को वो मुझे करता है हूँ है।